कहते हैं कि माबाप की जो डोर होती है वो बच्चों से बंदी होती है भले ही पती पत्नी अलग हो सकते हैं मगर कभी भी माबाप कभी अलग नहीं होते क्योंकि वो बच्चा जो माबाप को अक्सर जोड़े रखता है शायद कुछ ऐसा ही इस इंडॉस्ट्री में अब हो रहा है जहाँ पर दूसरी शादी की तैयारियां हो रही है तो अब भी वो डोर पहले पती से जुड़ी हुई है नमस्कार आप सभी देख रहे है नेकसाई नियूस और मैं हूँ आपकी साथ नेंसी हम यहाँ पर जिकर एक ऐसी जोड़ी का कर रहे हैं जो इन दिनों अपनी दूसरी शादी को लेकर चर्चा बटो रही है यहाँ पर जिकर हो रहा है इस इंडॉस्ट्री की होट्रिंग मलाइका और हैंसम हंग अरजुन खपूर को लेका मलाइका और अरजुन आप सभी जानते हैं कि इनका प्यार इनकी महबत काफी लंबे समय से चल रही है इनकी प्यार और महबत के अफसाने तो आप इसी से ही अंदाजा लगा सकते हैं कि विदेश जाकर इन दोनों ने अपने रिष्टे पर मोहर लगा दी थी अब ऐसे में शादी की तैयारिया तो नहीं कह सकते मगर हां शादी को लेकर चरचाए हो रहे हैं हम यहाँ पर यह जरूर कहेंगे ऐसे में मलाइका और अरजुन आप सभी जानते हैं प्यार अनोखा है प्यार बेहती खास भी है वगर आपको यह जानके हिरानी होगी कि जहां पर मलाइका अपनी जिंदगी में दूसरे रिष्टे पर कदम रख चुकी हैं बेहती जल्द उस परिवार के बहु बन जाएंगी अरजुन कपूर की पतनी बन जाएंगी तो ऐसे में आज भी मलाइका के दिल के तार किसी और से नहीं बलकि उनके पहले पती अरबास से जुड़े होए हैं आप यकीनन हैरान होंगे हाल ही में मलाइका के इंटरव्यू को जानके हाल ही में मलाइका ने पहले पती अर्बास को लेकर जो इंट्रिव्यू दिया है उससे ये साफ जाहिर हो रहा है कि शायद मलाइका कभी भी अर्जुन से शादी नहीं करेंगी चलिए पहले आपको रूबरू करवाते हैं उस इंट्रिव्यू से यहाँ पर मलाइका साफ तौर पर कहती हैं कि रिष्टे एक रात में नहीं बनते ये वक्त के साथ बनते हैं अर्बास वो नहीं है जिसे हम जानते हैं वो बच्चों के जैसा है वो परिवार है यहाँ पर यह statement मलाइका का देना और वो मेरे बेटे के फिता है इस बात को कभी भी नकारा नहीं जा सकता यकीनन हम इस बात को कभी नहीं नकार सकते हैं कि मलाइका और अर्भास का एक बेटा है जिसका नाम अर्यान खान है आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर आयन जो है कही ना कही खान परिवार का भी हिस्सा है खान परिवार में भी वो जाते हैं और अपनी मम्मी की आने वाली नई जिंदगी से भी वो काफी जादा खुछ है यानि कि कही ना कहीं रिष्टा आज भी है, दिल में वो प्यार आज भी है. जो यहाँ पर इस जुबानी इंटर्वियू के जर्ये देखा गया. जब यहाँ पर मलाइका ने ना चाते हुए भी तमाम ऐसी चीजों को कह दिया है, जो यकीनन ये जलकारा है कि मलाइका के मन में आज भी अर्बास के लिए फ्यार है भले ही अर्बास अपनी जिंदगी में जॉर्जिया के साथ आगे बढ़ गए हो अलगी मलाइका भी अपनी जिंदगी में आगे बढ़ गई है मगर हमने यहाँ पर अपनी शुरुवात में ही कहा था कि एक बारी को पती पतनी अलग हो सकते हैं मगर कभी भी माबाप अलग नहीं होते क्योंकि माबाप की डोर अपने बच्चे से जुड़ी होती है और वो बच्चा जो मा की भी सुनता है और फिर पिता के पास भी जाता है तो यहाँ पर मलाइका के इस इंट्रव्यू से यह चीज साफ हो गई है कि आज भी मलाइका शायद अर्बास को अपनी जिन्दगी में वापस जाती हूँ ठीक है इनसान अपने गुस्ते में इनसान जल्दबाजी में कुछ ऐसे फैसले ले लेता है जिसका पच्चतावा उसे होता है मगर कई बारी कहते हैं कि कई ना कहीं रिष्टों को बचाने के लिए हमें अपनी इगो को मारना पड़ता है तब ही कहानी सौट आउट होती है अब ऐसे में जिस तरीके से यहाँ पर मलाइका का जिक्र हुआ और मलाइका ने यहाँ पर अर्बास को लेकर जिक्र किया है उससे ये साफ जाहिर हो रहा है कि मलाइका के मन में आज भी अर्वास के लिए वो प्यार वो महबत बरकरार है और कहीं न कहीं अरजुन इस स्टेट्मेंट को जानने के बाद हैरान हो जाएंगे क्योंकि अरजुन का पूर मलाइका से महबत करते हैं बेहती जल शादी कर लेंगे न्यू यू यॉक जाकर जिस तरीके से उन्होंने अपने रिलेशन्शिप को लेकर यहाँ पर मौहर लगा दी है उससे हर एक शक्स वाकिफ है आप सभी जानते हैं कि कहीं न कहीं हर बार उन्हें डिनर डेट पे लंच डेट पे विकेशन्स पे साफ तौर पर देखा जाता है कि मलाइका विकेशन्स पेंड करने के लिए अरजुन के साथ जाती है अब ऐसे में जिस तरीके से ये कहानी और भी कॉंप्लिकेट होती जा रही है मलाइका अरबास को लेकर जिस तरीके से ये जो स्टेट्मेंट दे रही है उससे अरजुन और मलाइका के रिलेशन्शिप में क्या फरक पड़ेगा याने माला वक्त बताएगा या इस बारी दुबारा से मलाइका अपने जिन्दगी में अरबास को मौका देगी ये सवाल के साथ हम जा रहे हैं और उम्मीद है कि जब इसका जवाब मिलेगा तो हम बेहती जल्द आपको इसकी जानकारी देंगे फिलालाच के इस प्रोक्राम में बस इतना ही पर हाँ आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले